नमस्कार, kashish news में आपका स्वागत है। मैं हूं अनुराग। मुखिया के मर्डर का CCTV footage सामने आ गया है। जी हां, हम बात कर रहे हैं कल जो पटना में मुखिया का मर्डर हुआ था, दिन दहाड़े हत्या कर दी गई थी। बाइक सवार अपराधी आए थे तीन की संख्या में, जिन्होंने ताबड़तोड़ गोलियां बरसाई थी और मुखिया की हत्या कर दी थी। उसके बाद पूरे दिन हंगामा चलता रहा। दरअसल ये पटना के Phulwari sharif प्रखंड का मामला था, जहां रामपुर फरीदपुर के पंचायत जो नवनिर्वाचित मुखिया थे उनकी हत्या कर दी गई थी। और अब जो ये CCTV footage सामने आया है तो महत्वपूर्ण दस्तावेज जो है पुलिस के हाथ लगे हैं। CCTV footage में कैद हो गए हैं अपराधी कि किस तरह से वो वारदात को अंजाम देकर वहां से भाग निकले हैं। तो आपको CCTV footage दिखा रहे हैं और पूरी खबर बताते हैं कि आखिर क्या मामला था। आपको बताएं कि मुखिया का मर्डर कर जो आराम से भाग गए, जो उनके मर्डरर थे, मुखिया के मर्डरर, और ये तमाम जो घटनाक्रम है वो तीसरी आंख ने कैद कर लिया, यानी CCTV में कैद हो गए हैं हत्यारे। आप देख सकते हैं, तस्वीरें देख सकते हैं, विजुअल्स देख सकते हैं कि किस तरह से जो हत्यारे वारदात को अंजाम देकर आराम से निकल गए वहां से। आपको बताएं कि पटना के जानीपुर थाना का मामला है। ये जानीपुर थाना के रामपुर फरीदपुर पंचायत, जो फुलवारी प्रखंड का हिस्सा है, फुलवारी प्रखंड के रामपुर फरीदपुर पंचायत के नवनिर्वाचित मुखिया नीरज कुमार हत्याकांड में पुलिस ने CCTV footage खोज निकाला है। CCTV footage में साफ देखा जा रहा है कि मंगलवार की सुबह नौ बजकर सत्ताईस मिनट पर तीन अपराधी आराम से टहलते हुए आए। इनकी उम्र लगभग 20 से 24 वर्ष बताई जा रही है। उत्तर दिशा में पैदल ही अपने मुंह को पूरी तरह ढके हुए मुखिया नीरज कुमार के कार्यालय में पहुंचे और घटना को अंजाम देकर तीनों अपराधी पैदल ही उत्तर दिशा की तरफ दौड़कर मुख्य मार्ग से भाग निकले। तो आप तस्वीरें देख रहे हैं, CCTV footage उस वक्त का जब अपराधियों ने इस वारदात को अंजाम दिया। दिन दहाड़े मुखिया की हत्या कर दी। नौ बजकर सत्ताईस मिनट की ये वारदात है। आपको बता रहे हैं CCTV footage में तमाम चीजें कैद हो गई हैं, समय भी कैद है और नौ बजकर सत्ताईस मिनट पर ये तीन अपराधी, दिन के वक्त का ये मामला है, नजर आ रहे हैं और मुखिया की हत्या कर आराम से टहलते हुए वहां से निकल गए। आपको बताएं कि घटना स्थल पर उपस्थित कुछ लोगों ने इस पूरे दृश्य को देखकर शोर मचाना शुरू किया। लोगों के शोरगुल सुनकर आसपास के लोग वहां पहुंचते हैं और भाग रहे अपराधियों का कुछ दूर तक पीछा भी करते हैं। इसके बावजूद पैदल भाग रहे अपराधी घटना को अंजाम देकर भागने में पूरी तरह सफल हो जाते हैं। CCTV footage के आधार पर पुलिस उन अपराधियों की तलाश में अब जुट गई है। तो आपको बताएं कि किस तरह से ये जो घटनाक्रम है, पूरे घटनाक्रम है, जो मुखिया की हत्या हुई है वो CCTV में कैद हो गई है। रामपुर फरीदपुर पंचायत के नवनिर्वाचित मुखिया थे नीरज कुमार, जिनकी हत्या की गई है। हत्या की वारदात लगातार हो रही है। इधर नवनिर्वाचित मुखिया में अगर देखा जाए तो दो तीन वारदात हुई है, हत्या की वारदात, जिसमें कल ये सनसनीखेज मामला सामने आया था पटना में। पटना के Phulwari sharif जो जानीपुर थाना है और रामपुर फरीदपुर पंचायत के मुखिया की हत्या की गई थी। आपको बताएं कि परिजनों का इस मामले में कहना है कि जब से नीरज कुमार चुनाव जीतकर मुखिया बने थे, गांव के ही कुछ लोग उनकी जान की दुश्मन बने हुए थे। कई बार मुखिया नीरज कुमार को जान से मारने की धमकी मिल चुकी है। उन्होंने इस बात की जानकारी जाना जानीपुर थाना प्रभारी उत्तम कुमार को भी दी थी। तो परिवार वालों ने जैसा कि बताया कि मुखिया को जान का खतरा था, उन्हें धमकी मिल रही थी और इसकी सूचना पुलिस को भी दी गई थी। और पुलिस अगर इस मामले में थोड़ा भी अगर सतर्क होती तो शायद इतनी बड़ी घटना नहीं होती। तो परिजनों का साफ साफ आरोप है पुलिस पर कि पुलिस की लापरवाही से मुखिया की जान चली गई है। आपको बताएं कि मंगलवार की सुबह साढ़े नौ बजे रामपुर फरीदपुर पंचायत के नवनिर्वाचित मुखिया नीरज कुमार नाश्ता करके अपने कार्यालय आश्रम के पास बैठे थे। इसी दौरान तीन अपराधी पैदल उनके कार्यालय कक्ष के पास पहुंचे और मुखिया नीरज कुमार को ताबड़तोड़ तीन गोलियां शरीर में उनके दाग दी और अपराधी पैदल ही वहां से हथियार लहराते हुए भाग चले। और अब ये तमाम घटनाक्रम CCTV footage के तौर पर कैद हो गया है। तो अब इस मामले में पुलिस उन अपराधियों को तलाश रही है। फिलहाल अभी सफलता नहीं मिली है। बने रहिए KASHISH NEWS के साथ, तमाम खबरों से आपको अपडेट रखेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही, धन्यवाद।